This is Virender Mehta, welcome you all on the Memory Genius channel. आज का जो टॉपिक है वीडियो का वो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। आप आज बहुत ध्यान से सुनेंगे क्योंकि इसमें आज के इस वीडियो में आपकी बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं, आपकी जो समस्याएं हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। तो आज मैं बात करने वाला हूं दो इम्पॉर्टेंट इनपुट्स के बारे में जो हम लेते हैं। मींस अगर एक ह्यूमन बीइंग की मैं बात करूं तो दो इंपॉर्टेंट इनपुट्स हैं जो उसको चाहिए। एक है फूड और दूसरा है थॉट्स, राइट। तो फूड और थॉट्स यही दो चीजें हैं जो हर एक ह्यूमन बीइंग जो है वो बाहर से लेता है, राइट। तो दोनों चीजों का जो प्रभाव है, इम्पैक्ट है, वो हमारे माइंड और हमारी जो Body के ऊपर पड़ता है। एक चीज आप सबसे पहले नोट कर लीजिए, बहुत ध्यानपूर्वक आप सुन लीजिए कि prevention is better than cure. मैं यहां क्योर की नहीं बात कर रहा, मैं यहां प्रिवेंशन की बात कर रहा हूं। देखिए, चीजें तभी गलत होती हैं, डिजीजेस तभी आते हैं, फेलियर्स आपकी लाइफ में तभी आते हैं जब प्रिवेंशन जो है वो चूक जाती है। और प्रिवेंशन तभी नहीं हो पाती जब आप लोग होशपूर्वक किसी भी चीज को नहीं करते हैं। मींस आपकी जो अनकॉन्शियसनेस है या जो बेहोशी है वही सबसे बड़ा कारण है आपकी सभी बीमारियों का और बहुत सारी ऐसी घटनाओं का जो आपके साथ घटित होती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं कि WHO जो ये कहता है कि 98% जो डिसीजेस हैं वो साइकोसोमेटिक हैं। मैं आपको 201% कह रहा हूं कि जितने भी डिजीजेस हैं वो साइकोसोमेटिक हैं, राइट। तो चाहे वो फूड हो, सबसे पहले इस वीडियो में मैं फूड की बात करूंगा और फिर मैं थॉट्स की बात करूंगा। So negative thoughts and bad जो फूड हैबिट्स हैं यही रिस्पॉन्सिबल है आपकी लिमिटेशंस का, आपकी प्रॉब्लम्स का। तो सबसे पहले जो फूड की अगर मैं बात करूं तो कुछ बेसिक थंब रूल्स हैं, मैं चाहता हूं कि आप इनको लिख लें, आप इनको बनाएं और इनको 100% आप फॉलो करें। तो जो फूड हैबिट्स हैं मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूं कि आपकी जो है वो इम्प्रूव हो जाएंगी। सबसे पहले आप 2 टाइम्स जो फूड है आप लेना स्टार्ट कीजिए, डिनर को स्किप कीजिए। मैं ऑलरेडी अपना डेली वर्कआउट का वीडियो बना चुका हूं, उसमें बहुत सिस्टमेटिक अपना मैंने जो डेली रूटीन है वो बताया है कि कैसे हम मॉर्निंग से फ्रेश जूसेस लेकर के और 2 टाइम्स का फूडिंग जो एक्टिविटी है वो आप करें, राइट। और जो बहुत फैटी लोग हैं, राइट, जिनको भोजन की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि हम हमारी बॉडी को जितना चाहिए भोजन हम उतना ही तो रिक्वायर करेंगे, राइट। तो वो जो हैं फिर एक टाइम फूड के लिए जाएंगे, किसके केस में, जो लोग फैटी हैं। उसके बाद आप जो है पूरे दिन में जो नारियल पानी है या फ्रूट जूसेस हैं वो खूब लें और वैदिक फूड जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। वैदिक फूड से फिर मेरा मतलब टमाटर, शलगम, गाजर, मूली, इन सभी से है। जो ग्रीन सैलेड है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ईटिंग एंड थिंकिंग, ये जो दो एक्टिविटी हैं ये माइंडफुली होनी चाहिए। आज जो हम लोग, काफ़ी सारे लोग जो अपनी अटेंशन जो है वो डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि at the same time if you are watching television and eating food, देखिए हमने माइंड को, हमने ब्रेन को इंगेज कर दिया दो एक्टिविटी में। तो अब मुझे ये बताइए कि 100% हम अपने ब्रेन से ये एक्सपेक्ट करें कि वो हमारे फूड को डाइजेस्ट करे, तो वो नहीं कर सकता। तो आप ये मल्टीटास्किंग बिहेवियर छोड़ के एक ही एक्टिविटी के ऊपर फोकस करते हुए पूरे होश पूर्वक आप अगर उसको करेंगे तो जो रिजल्ट्स हैं वो बेटर आएंगे। तो आपकी ईटिंग और जो थिंकिंग है ये माइंडफुली होनी चाहिए। माइंडफुली का मतलब है होश से, Consciousness के साथ। मीन्स पानी भी अगर पिए तो एक एक जो सिप है आप उसको एंजॉय करते हुए, उसको फोकस करते हुए आप पिए और फील करें कि वो पानी जो है आपके चेस्ट से होता गया, आपके ये एसोफेगस जो फूड पाइप है वहां से होता जा रहा है और स्टमक के अंदर जा रहा है, राइट। तो सिमिलरली ईटिंग फूड से भी मेरा मतलब है कि एक एक बाइट को आप होश पूर्वक जो है वो ग्रहण करें, उसका टेस्ट लें, धीरे धीरे शांत भाव से आप उसको लें। देखिए whatever you eat, right, आप जो भी खाएं, आप देखिए थ्री चपातीस लीजिए या फोर चपातीस लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है उसको डाइजेस्ट करने में, तो आप उतना ही लें जितना आप उसको डाइजेस्ट कर सकते हैं। वज्रासन और जो वर्कआउट है डेली का, आप वो मेजर कीजिए कि आपको उस हिसाब से कितनी फूड की इनपुट लेनी चाहिए कि आप वो चीज़ इफेक्टिवली जो है वो डाइजेस्ट कर पाएँ। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि focus on your body alarm. देखिए मैं अपनी एक और चीज़ यहाँ पे ऐड ऑन कर रहा हूँ अपने डेली वर्कआउट से रिलेटेड। मैं फूड के लिए तब जाता हूँ जब मेरा बॉडी अलार्म जो है मुझे सिग्नल देता है। बॉडी अलार्म से मतलब है जब मेरे स्टमक में you know जब मूवमेंट्स होती हैं ना कि अब मुझे कोई चीज़ चाहिए, तभी हम उसके लिए जाएं। तो ये मैं सबके लिए बता रहा हूं कि आप प्लीज़ अपनी बॉडी के सिग्नल्स को समझिए, अपनी बॉडी के साथ बात करना, कम्युनिकेशन सेटअप कीजिए और हर एक ऑर्गन के प्रति हर एक बॉडी के फंक्शन के प्रति आप सचेत रहें। ओके, ऐसा मैं आपको कह रहा हूँ। उसके बाद एक चीज़ और मैं यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। अभी कुछ दिन पहले मैं एक जो है मैरिज पार्टी में गया, राइट, और मेरा फ्रेंड था, मैं था, एक दो हम फ्रेंड थे। तो I think मुझे आवाज़ आती है लाइक भूतनी के। मैंने अपने फ्रेंड को बोला, अरे ये आवाज़ आ रही है, हो सकता है डीजे से किसी ने गाली दिया हो। उसका ये कहना था कि नहीं जी, ये गाली वाली नहीं है, ये बॉलीवुड का सॉन्ग है। मुझे उस पर विश्वास नहीं हुआ। मैं खुद डीजे पार्टी में गया और मैंने देखा कि वास्तव में वहाँ कोई पर्सन नहीं था जो माइक से बोल रहा था, वो बॉलीवुड का सॉन्ग ही था। मैं ये देख के दंग रह गया, हैरान रह गया। और दूल्हा और जो दुल्हन थे वो दोनों उस पर नाच रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, and they are reciting like वो भूतनी के तुझे घोड़ी पे किसने चलाया। ये है आज का हमारा नॉनसेंस बिहेवियर। मैं कई बार सोचता हूँ कि अगर स्वामी विवेकानंद जी का अगर शरीर आज होता तो आज वो देखते तो हंसते हमारी युवा पीढ़ी पर, राइट। मैं अपने वीडियोस में ये बोलता हूँ कि मुंह से निकला हुआ एक एक शब्द वो जो है वो मंत्र है, and they are reciting you know भूत एंड भूतनी। इतने हानिकारक सच्ची में जो भूत और भूतनी है वो नहीं है जितने वो साक्षात मैंने भूत और भूतनियां देख ली। तो ये है हमारी युवा पीढ़ी, राइट। तो देखिए, मैं शादी पार्टीज के खिलाफ नहीं हूँ। देखिए, चलो एक चीज़ मैं और मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर जल्दी मरना हो तो मैं उसको बोलूँगा कि तू डेली शादी में जा और रात का डिनर कर और खूब जी भर के खा। और जल्दी मरना हो तो डेली you know वो जाए और खूब जी भर के खाए, तो विद इन ए वीक जयराम जी की जो है वो हो जाएगी, राइट। मैं ऐसा जो कह रहा हूँ मैं जान के आपको बोल रहा हूँ, राइट। आप इस बात को समझें। रात का ये जो कूड़ा करकट ये जो वहाँ पे चलता है, मतलब so many varieties and spicy you know, और कितना गंदा एटमॉस्फेयर you know. वो ये भी था वो सियापा टाइप कोई गाना, सियापा मीन्स मातम, मीन्स मैरिज जैसे इंपॉर्टेंट ओकेजन, इतने पायस ओकेजन को उसका मातम, ऐसे ऐसे सॉन्ग्स हैं, ऐसी ऐसी ये आज की जो कल्चर है ये बिगड़ चुकी है। तो आप लोग सोचिए, समझिए, शांत भाव से इसको समझने का जो प्रयास है वो आप करें। फिर जो बात है वो है प्रिवेंशन की, कि आप प्रिवेंशन के ऊपर फोकस कीजिए। क्यों डिजीजेज आता है, क्यों हम इनविटेशन डालते हैं। थोड़ी सी भी कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए तो हम फटाफट एलोपैथी डॉक्टर के पास वो जो ड्रग्स लेके आते हैं वो गलत है। देखिए, मैं आपको एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर बता रहा हूँ। सबसे पहले तो कोई डिजीज आना नहीं चाहिए। आप होशपूर्वक जो है अपना जो फूड इनपुट है उसके ऊपर फोकस करें, राइट। उसी से ही 90% जो प्रॉब्लम्स हैं वो हो रही हैं।
उसके बाद जो नेचुरल मेथड है, you know by kitchen, अगर कोई आपको प्रॉब्लम भी हो जाता है तो सबसे पहले किचन ही हमारी लेबोरेटरी है, उसी से ही बहुत सारी बीमारियां हैं जिसका जो सोल्यूशन है वो डिराइव जो है वो हो जाता है। उससे भी अगर बात नहीं बनती है तो फिर आप किसी आयुर्वेदिक, अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, उन डॉक्टर्स की बात नहीं कर रहा जो बीएमएस हैं लेकिन एलोपैथी ड्रग्स देते हैं। No, I am talking about a good Ayurvedic doctor या फिर कुछ एक्यूपंक्चरिस्ट, राइट। तो कुछ नेचुरल थेरेपी से जो एक सिस्टम बनाया है हमारे वेदास में आयुर्वेद, आप वहाँ कंसल्ट करें। वहाँ भी अगर नहीं बात बनती, वो कहते हैं कि no this is not, there is no solution for that, फिर आप होम्योपैथी ट्राई करें और फिर लास्ट में एलोपैथी के लिए जाएं। मैं एलोपैथी के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन देखिए ये तभी थेरेपी यूज़ करें जब बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड हो, जब कोई और सोल्यूशन जो है वो नहीं हो, राइट। तो ये एक छोटा सा एल्गोरिथम मैंने आपको बनाया आपको डील करने का कि इस सिचुएशंस के साथ कैसे डील करना है। तो ये तो थी फूड की बात। Now I want to talk about your thoughts, means negative emotions. तो जो भी ये प्रॉब्लम है, डिजीजेस हैं, एक तो बैड फूड हैबिट और ये जो थॉट्स हैं, इन्हीं वजह से ये प्रॉब्लम्स हो रहा है, नेगेटिव इमोशंस के कारण हो रहा है, क्योंकि यही है रूट्स आपके सभी बीमारियों का, आपके सभी डिजीजेस का। तो अपना देखिए, जैसे आप सुबह कपड़े चुनते हैं ना, मीन्स कि आज मुझे ये ड्रेस पहननी है, आप अपने विचारों को, आप अपने थॉट्स को चुनना जो है वो स्टार्ट करें कि मुझे पॉजिटिव थॉट सोचना है या नेगेटिव जो थॉट है वो वो सोचना है, राइट। तो स्टिल उसके बाद भी अगर डिजीजेस हैं, आप अगर ये कहते हैं, देखिए अगर मैं आप किसी को बोलूं कि वो पॉजिटिव सोचे या मैं आपको बोलूं वो आप पॉजिटिव सोचे, तो ऐसा नहीं हो सकता। हमारी जो ये सिक्स लेयर्स हैं, मीन्स अन्नमय कोश, फिर प्राणमय कोश, फिर मनोमय कोश, फिर ज्ञानमय कोश, फिर विज्ञानमय कोश और फिर आनंदमय कोश। जो नेगेटिव साइकिक इंप्रेशंस हैं वो कंट्रोल कर रहे हैं आपके थॉट्स को, वो ज्ञान और विज्ञानमय कोश में बैठे हैं। जब तक उनकी ग्रिप लूज नहीं होती तब तक आप पॉजिटिव सोच ही नहीं सकते। तो आप फिर बोलेंगे कि सर वो नेगेटिव साइकिक इंप्रेशंस जो है वो रिलीज कैसे हो? सोल्यूशन एक ही है, means that is Shri Vidya Sadhana. तो मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूं कि श्री विद्या साधना ही है जो आपका कायाकल्प, इवन मानसिक जो कायाकल्प है वो हो सकता है, आपकी लाइफ जो है वो ट्रांसफॉर्म हो सकती है।
एंड uh, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि सर जो त्राटक आप बताते हैं श्री विद्या त्राटक, क्या वही श्री विद्या साधना है? नहीं, त्राटक एक सिंपल एक्सरसाइज है, उस साधना का एक छोटा सा हिस्सा है जो वैदिक साइंसेस में आता है और जो बच्चों को हम बोलते हैं कि वो पोस्टर्स के ऊपर जो है वो त्राटक करें। ये एक छोटी सी एक्सरसाइज मात्र है, लेकिन श्री विद्या साधना अपने आप में एक कंप्लीट जो है वो लाइफस्टाइल है जो आपको सीखना चाहिए उन दो पावर सेशंस में, राइट। और उसके बाद देखिए सपोर्ट जो है मुझे आप लोगों की चाहिए। मैं निकला तो हूँ भारत में युवा पीढ़ी को you know तेजोमय बनाने के लिए, तो एक बंदे से बात नहीं बनती। I want collective consciousness. जब आप सब लोग हम मिल करके इस अभियान को आगे बढ़ाएंगे तभी जाके ये कलेक्टिव Consciousness बनेगा और कलेक्टिव Consciousness ही हमारे देश के अंदर चेंज जो है वो ला सकती है। तो इसके लिए मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ये वीडियो आप शेयर करना उन भूत भूतनियों के साथ जो आज ऐसी कल्चर के अंदर फंसे हैं, राइट। और अगर हमारे वीडियो से, हमारे कोर्सेज से या हमारी किसी भी चीज़ से आपकी लाइफ में अगर कोई पॉजिटिव चेंज आया है तो उसका आप जो वीडियो टेस्टिमोनियल है आप ज़रूर मुझे मेल या फिर WhatsApp करें, राइट। तो मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो एक सक्सेसफुल रहा होगा, आपको मोटिवेशन मिला होगा कि कैसे हम अपनी जो फूड हैबिट्स हैं या अपने थॉट्स हैं उनको हम प्यूरिफाई कर सकते हैं, right. So with these words, thank you so much, have a great day.